बिस्मिल्ला इर्मान इर्रहीम, on the demand of Abhishek, BCA, Kolhan University, Jharkhand यह problem differential calculus के partial differentiation chapter से है if u is equal to x square 10 inverse y upon x minus y square 10 inverse x upon y show that del 2 u over del x del y is equal to x square minus y square upon x square plus y square तो यहां से देखने से पता चलता है कि हमें पहले u का y की respect में differentiation करना है partially फिर जो आजाए उसका x की respect में करना है तो u हमें given है u की value x square into 10 inverse y upon x minus y square into 10 inverse x upon y अब हमें u का y की respect में partial differentiation चाहिए यहनी del u over del y की value चाहिए तो हम इसको differentiate करेंगे यहां पर दो टर्म है तो दोनों टर्म का y की respect में partially differentiation करना होगा x square into 10 inverse y upon x का इसी तरी के second term हमें माइनिस बाहर ले लिया और इसका यहनी y square 10 inverse y x upon y का में y की respect में partially differentiation करना है तो कि हम लोग जानते है partially differentiation में y के लिए x constant होता है तो इसे into में अगर constant बाहर लिख लेंगे सिर्फ हमें differentiation अब करना होगा 10 inverse y upon x का लेकिन यहां पर यह दोनों ही function y के function है तो हां पर हमको first or second करना होगा यह हमने फंक्षन को मान tulee थो उस्क्राइवज दिफारेजिशन ऑफ से कन और से कन prépar Gustaf करना रहा है को एम वाइय की इंड्री पार सरी ०्रैक्षार इंड्री एक माइए फिरें ऋग इसे नहीं दो एकस इंटू में जो एकस स्क्वेर से पहले ही लिखा रहे हैं और 10 इंवर्स का डिफ्रेंसिसन हम लोग जानते हैं होता है 1 अपन एकस नहीं है याँ वाई बाई जो श्कानों के पांट यह वाई से दो उसे यह नहीं है माइनस अब यहां पर हमें करना होगा y square into में बाहर ले ले इसको उसी तरीके जैसे अभी यहां पर किया था इसको y समझें और 10 inverse y का डिफ्रेंसेशन जैसा होता है 1 upon 1 plus y square लेकिन यह नहीं है बलके क्या है x upon y है तो into में इसका दुबारा से में डिफ्रेंसेशन वाई के डिफ्रेंसेशन में करना होगा x upon y का प्लस टैन इन वाई और y स्क्वेर करेंगे तो यह पावर आगे जाएगी और यतनी भी पावर होगी उसमें से एक कम ऊजाएगी तूबार्यम टू मैनिस का बंट कि यह यहांब बात का तम हो जाएगी और इस x square into 1 upon y square upon y square कि उसके बाद यहांपर हमें डिफ्रेंसेशन करना है y upon x का y के डिए यी के लिए x constant है तो 1 upon x को हम यहांपर पहले लिख लेंगे 1 upon x को पहले लिख लेंगे और y का y के डिस्पेंड में डिफ्रेंसेशन one हो गया माइनस ऐसी कल्कुलेशन इस ब्रेकिट के अंदर है y square और इसमें भी 1 plus x square upon y square हो जाएगा और y के लिए x constant होगा x बहार लेंगा और इस y की अभी power plus का बन है जब new rate में ले जाएगे तो power minus की बन हो जाएगी तो इस calculation को करके दिखा दे रहे हैं y square into 1 upon 1 plus x square upon y square और x को हमने बाहर ले लिया और differentiation करना है हमको y की power minus 1 का क्योंकि इस y को जो ऊपर ले जाएगे तो power minus 1 हो जाएगी और यह value पहले लिखने 2 और y की बाहर 1 हो जाएगी लिखने लिखने की ज़रूवत नहीं है नहीं 2y प्लस का होगा 2y और 10 inverse x upon x upon y make it close यह upon 1 करते हूं यहाँ पर LCM ले लेंगे और देखने हैं कि x की एक power cancel हो जाएगी इस वाले x है तो उपर numerator में फिलाल अभी x है और यहां पर LCM लेंगे x square one or x square kalsy x square के देखाएगा और यहां पर into y square आजाएगा minus और ऐसे calculation यहां पर भी थोड़ा चलना है भी y square into इसमें भी अपान बन करके इसमें LCM लेंगे y square LCM हो जाएगा और y square के देखाएगा और 1 का यहां पर x square हो जाएगा into में x जाला है और differentiation करते हैं y के रिस्पेक्ट में y के बार मैनस बनका तो पाबर आ गया जाएगी और जितनी भी पाबर होगी यहां पर समय से 1 minus हो जाएगा मैनस कर 2 हो जाएगा यह टर्म शाल हो चुका तर पहले ही 2y 10 inverse 10 inverse x upon y अब यह डबल अपान में तो इस x square का उपर जाके numerator में multiply हो जाएगा यहां पर भी डबल अपान में तो y square का उपर जाके multiply हो जाएगा यह माइनस है यूस कॉम सुरू में लिख दे रहे हैं y square इंटू यह वाला y square उपर पहुँचेगा अपान में हमारा y square प्लस x square है और x इंटू में यह भी है और मैंस हम सुरू में लिख चुके हैं y की पावर अगर प्लस करना है तो इसको 1 अपान y square भी लिख सकते हैं और इस टर्म को लिख दें जो वाकी बचा हुआ है 2y इंटू 10 inverse x upon y तो एकर y square से y square हो जाएगा है cancel और यहां पर x की पावर 3 हो जाएगी तो x की पावर x की पावर 3 अपान में हो जाएगा है x square plus y square है और माइनस बचे का वो लिख देंगे माइनस यहां पर बच रहा है एक्स है और y की पावर 2 है होल अपान में x square को पहले लिख दें प्लस का y square और प्लस यह वाला टर्म है 2y 10 inverse 10 inverse x upon y अब इस ब्रेक्ट को में open कर देंगे तो में बेल बिलेगी x cube अपान x square plus y square यह मैंनस मैंनस ब्लस हो जाएगा x y square अपान x square plus y square और यह टर्म प्लस था तो लेकिन ब्रेक्ट को माइनस हो जाएगा 2y 10 inverse x upon y अब इन दोनों कर देंगे तो हमारे पास यह value जो चल लेंगे तो हम हमारे पास यह value जो चल लेंगे थी हमने value find की थी डेल यू वर डेल वाई की value निकाले थी यह आगए x minus 2y 10 inverse 10 inverse x upon y अब हमें जो कि इसके सेकंड डेडिवेटिव चाहिए यू का बिद रिस्पेक्ट टू एक्स एन वाई तो यह से निकलेगा कि जो बार में इस तरब लिखा होता है उसके सब्सक्राइब करना होता है और इस चरब लिखा होता है उसके रिस्पेक्ट में पहले डिफ्रेंसेशन करना होता है जो हमने पहले से करके यह रखा हुआ है तो बस हम यहां पर वैलू डालना होगी यानि डैल यू वर डैल वाई की वैलू यह लिख देंगे और मफाननस सेकेंद घरम का डिफ्रेंसेशन यहें हम टुवाई इंटु एंटु पान य करेंगे तो smdx कैसरेंगे डिफ्रेंसेशन करें और सिर्फ करना बाग की रहा जाएगा एक्स के रिस्पेक्ट में 10 इन वस 10 इन वस एक्स एपान वाई का रिफ्रेंशास करना रहे जाएगा वाकि जिसकों डिफरेंशीट करेंगे तो 1-2y ऐसे लिख दे हैं और इसको जास्ते इसको लुग जानते हैं इसको गर एक्स होता ही तो 10 inverse x का differentiation 1 upon 1 plus x square होता लेकिन x नहीं है यह x upon y है तो इसलिए हम इसको यह x upon y को दुवारा से x के रिस्पेक्ट में पासली differentiation करना होगा तो 1-2y upon 1 plus break it dot आएंगे तो x का भी square हो जाएगा और y का भी square हो जाएगा ऐसे यहाँ पर x के लिए y constant है यह x upon y लिखा हुआ हमारा और x के लिए y constant है तो 1 upon y बहार कर लीजिए सिर्व हमें differentiation x करना पड़ेगा x के रिस्पेक्ट में तो 1-2y into upon 1 करते हुए इनका LC में ले लेंगे तो यहाँ पर y square LC में हो जाएगा तो y square का यहाँ 1 में इंट होगा और इस 1 का x square में इंट होगा into one upon y पहले से चल लाता है और x का x के रिस्पेक्ट में बन हो जाएगा वाई उपर नीचे यह cancel कर सकते हैं हम लोग तो वैलू जो चल लिए 1-2 times y यह जो double upon में इसका उपर जाके 1 में multiply हो जाएगा तो y square बन जाएगा उपर यह 11 है तो इंट हो कि यह आगया और अपान में इसको पहले लिख लिए हम x square को प्लस y square को फिर इस फ्रेक्शन है इसको फ्रेक्शन दलने के लिए बन को बन अपन बन कर लेंगे और बन और इस x square plus y square का LCM जो होगा वह x square plus y square ले ले लिए तो इसका इदर इंट हो जाएगा यह एक्स स्क्वेर प्लस का y square और इंट का इदर इंट हो जाएगा तो 2 x 2 y square है आप सुरी बैके इस ओपन कर लेंगे तो यह ब्रेक्शन ओपन करेंगे तो कोई इफेक्ट स्पनी पड़ेगा लेकिन यह देखना है कि y square two times minus के हैं और एक y square one times plus के हैं तो इस minus कर देंगे बड़े में से छोटा घटा देंगे देंगे माइनस वाला साइन आएगा नहीं माइनस का y square है जागा इस तरीके से x square minus y square आपान x square plus y square डारिक भी आपके सकते था यह मैं फाइंड करना था second derivative of u with respect to x and y thank you very much indeed for listening नी बाकृत दाबाना अल्हम्दुलिल्लाही रब्लालमीन